जो लोग MBA के लिए प्लान कर रहें तो उनके लिए वीडियो बना रहा हूं मैं और थोड़ा सब मेरा भी 15 साल का जो एक्स्पीरियंस है उसको आपके साथ में शेर करने वानूँ अभी at present I am working as a guest faculty in different colleges MBA पढा रहा हूं और 15 साल से पढा रहा हूं तू बहुत कुछ देख लिया मैंने main problem placement को लेके बच्चो को आती है college admission ले लेता है दो साल में MBA भी complete हो जाता है but finally जो सबसे वड़ी problem आती है बच्चो को आता है placement को लेके उसी के उपर मेरा focus है और वही चीज मेरे को discuss करने ही उससे पहले थोड़ा से मेरा profile दिखा देता हूं मैं आप लोग को तो आप लो free MBA के videos मिल जाएंगे free books मिल जाएंगे तो सारे की सारी books हर state का book मिलेगा आपको आइधर सरा राहिस्तान, UP, MP, Bihar सबका books मिलेगा साथ की साथ आप लोग को MBA के videos मिल जाएंगे accounts के finance के सारे subject के videos है YouTube के link है वो आपको मिल जाएंगे उसके लावा मैं हर साल IMM दबाज जाता हू बच्चों को लेकि एज़ा टूर MBA के students जाते हैं बहुत कुछ सेखते हैं वापर उसके अलावा गुवा बिद्ला सिटी वाटर पार्क के टूर जाते रहते हैं यहां से कवर कर सकता है मैं स्टेट्स यह सब मिल जाएगा बुक्स मिल जाएंगी सब मिल जाएगा इतने साल होगे तो कुछ बुक्स भी मैंने लिख दिया बिसिकली मैं पढ़ाता हूँ प्रॉपर तरीके से तो ऐसा राइटर भी मान के चलो में रिको तो फारिशल डेरिवेटीव का बुक 2011 में लिखा था ऐसे आप लोग का इंटरनेशन फानेशल में का बुक है यह बुक लेका था 2010 में तो 78 साल से बुक्स भी लेख रहा हूं है यह क्यूटी का बुक है कॉस्ट अकाउंटी का बुक है यह सारी बुक्स आपको मार्केट में अवलेबल हो जाएंगे चलो यह सब तो ठीक है बट अपना मेन अब्जेक्टिव था कंसेंट्रेट नहीं करें मैं दोज वार्प मिडिल क्लास फैंबली और कुछ ऐसे 80% स्टूरिंट्स होते हैं जो कैट का प्लानिंग तो करते हैं सक्सेज नहीं होते आएंस नहीं मिलता टॉप 20 स्पूल्स नहीं मिलते तो यह वीडियो उनके लिए मतला मैं बार बार यह कहन इस तरह हो बिडिल क्लास फैमली दोस जिनका माइंड इतना वर्क नहीं कर रहा और आएंस तक नहीं पहुंच पाते हैं तो उनके लिए वीडियो बनाया यह अधिके नॉर्मली मत करो आप क्योंकि MBA में दोलाक रुपे लेंगे तो वहीं पीजरी में जाते जाते 6 लाक रुपे लेंगे आपसे 5-6 लाक क्यों महेंगा प्रोडेक्ट बेचेंगे तो ज्यादा इंकम होगी आप समझने में क्या बढ़ो एडवांस कैरिकुलम ऐसा बोलेंगे मतलब आपको किसी भी एंगल से यह कंवेंस करने की कोशिश करेंगे कि पीजरी में इस बेस्ट एस कंपेर टो एंबीए वह क्यों कहते हैं सब महेंगा प्रोडेक्ट है वह बेचेंगे तो उनको प्रॉफिट जादा होगा तो आप लोग दिमाग मत लगा ना कॉलेज कितना भी बोले डि कॉर्पेट वर्ल्ड नहीं देखा कभी आपने कोई जॉब नहीं किया कभी आपने कोई इंटरेंशिप नहीं किया मान के चलो एड़ टाइम आफ जॉब एक फ्रेश कोई कंपनी नहीं रखती है और रखेगा भी ना तो एवरेज प्लेस्मेंट होगा उसका 10,000-12,000 पर में और इतना प्लेस्मेंट तो बी-कॉप पर मिल जाता है इतना फेर भी सेन 2 ब्रॉप भी मिल जाता है तो पनलब क्या निकला इम अर्णिका इसलिए कुछ को क्या है एक वह है को को कॉंसेप्त क्या है इसको ध्यास से Дैग ना आपका 100 पर सेंद्प्लेस्मेंट होगा और या work किया जाएगा आपका personality development पे काम किया जाएगा English communication पे आपका काम किया जाएगा advanced Excel आपको सिखाय जाएगा digital marketing आपको सिखाय जाएगा एक महीने तक वो आपको छोड़ते नहीं आठा दस-दस घंटे बारा बार गंटे बठाके रखेंगे आपको और आपका जो way of talking उसको change कर देंगे आपका dressing sense change कर देंगे कहीं ना कहीं आपको इस तरीके से बना देंगे कि now you are ready for our corporate world आप एक company में जाके job करने के लिए तयार है अब वो क्या करेंगे classes का timing रखेंगे सुबह morning seven to ten seven to ten तो उनको class होगा लास तो लेना ही पड़ेगा और 11 o'clock आप office जाएगे और 11 से लेके 6 p.m. तक आप office मेरे इट मींस आपका placement on the spot हो चुक है जिस दिन आपने MBA में admission लिया था ना same day मान लो within one month आपका पता है students कहते सर एक मैने की क्या जोरत है आज ही हमको placement अरे भई आप fresher हो आपको prepare तो करें उसके लिए जब आप prepare हो जाओगे corporate world के लिए तभी तो आपको बेजेगी तो पैकेज क्या होगा अब देखें यहाँ कोई package नहीं होता यह मान के चलो it's a internship यहाँ पर आप सीख रहे हैं आप सभजरों में क्या बढ़ों कि मान के चलो 8000 से 10,000 की बीच मान लो यह आप लोग को मिलेगा और अगर 10,000 रुपे भी मिलते हैं आपको और दो साल में आपने 20 months job किया इंटेंशिप किया तो 20 इंटेंशिप किया तो 20 इंटेंशिप अगर मैं करता हूं न तो टोटल बनता है दू लाक तो करीब करीब आपका पूरा MBA का फीस आप खुद निकालेंगे आपको पेरेंट से लेने की जुरती है कॉलिस से बात कर लो इंटेंशिप आप लगवा रहे हो जितना पैसा मेरे पास आता जाएगा मैं आपको भरता जाओंगा और यह डीडलाक रुपे मैं आपके पूरे कर लोगा आप कुछ समझ रहे हैं मैं क्या बुड़ों तो अब एक बात बताएं अगर आपने दो साल मे 30,000 पर पहुंच चुके होगे अब जब 20,000 पर पहुंच गए हैं MBA complete degree आपके हाथ में अब पता है क्या होगा आपके campus में ICSA bank आती है तो जो आपके friends से blank बैठेंगे उनको पता ही नहीं क्या है पर आपको तो बहुत जबर्जस नॉलेज है तो अगर आपको यह नॉलेज है तो यह मान के चलो आप यहीं बोलेंगे मैंने EU finance में यह किया वो किया दो साल काम किया आपने वह experience आप सामने वाले के साथ क्या करेंगे शेर करेंगे वो लेगा ठीक है कितना मिल रहा था 20 वो अगर आप स्टार्टिंग से जॉब कर रहें इंटेंशिप कर रहें तो आपको प्लेस्मेंट में प्रॉब्लम नहीं आती है पैकेज बहुत अच्छा मिल जाते हैं अब यह बाते मैं कर रहा हूं मिनीमम पैकेज बोल रहा हूं में 3.5 बच्चे का कैलीवर है वो चार लाख भी लेके जाता है पास लाख भी लेके जाता है उसके अलावा यह तो एक कॉंसेप्ट हो गया जो नॉर्मल कॉंसेप्ट में बता रहा हूं कुछ कॉलेजिस इसके अंदर एक कॉंसेप्ट लिए जिसको बोलते हैं MBA और साथ में लगा दिया प्लस अब बच्चे कहते हैं what is this MBA प्लस में फी स्ट्रक्चर को थोड़ा सा बढ़ाया ज्यादा नहीं 50,000 इंक्रीज किया उस फी स्ट्रक्चर को कर दिया दो लाख अब इसमें क्या होने वाले यहां पर आप यह मान के चले मैं सारा का सारा जो पंसेप्ट बता रहा हूं आप लोग का जो MBA का करिकुलम है व अगर आप लोग को पूरा का पूरा इंवेस्पेंट बैंकर बना जाएगा दोज वा प्लानिंग पर फैनिस अगर MBA में फैनिस ले रहे हो आप तो उनके लिए सबसे बढ़िया प्रोग्राम है अगर वो करना चाहें तो बाकी तो यह आपका MBA भी कम्टीट हो गया और यह आ करिकुल move 200 स्का कारिकुलम में इसका level one level two level three ऐसा मिलेगा आपको मत्ताच से इन्टोरेक्ष्टेस्पेंड एंधेटों यहां परती होने वाले यहां पर आपके त्री लेवल बन देन लेवल टू और फिर आपको मिलेगा लेवल अभी तीनों लेवल क्या बताते हैं यह आपको पूरा का पूरा इंवेस्टमेंट बैंकर में कनवर्ट कर देए और करीब करीब दक कंपनीज वुचार लिंक पे तो फैनेंसिल कंपनीज जो फैनेंस से रिलेट करती है जो कंपनीज में प्लेस्मेंट होता है और इनका जो प्लेस्मेंट स्टार्ट होता है वह होता है फाइफ लैक्स मिनीमम प्लेस्मेंट इनका 4.5 से लेके और आगे तक पांच लाग मानके चलो एवरिज पांच लाग से इनका प्लेस्मेंट दस लाग तक आप समझने में क्या ब तो यह कोर्स मान के चलें या फिर एक कॉलिज का प्रेस्मेंट पार्टनर का एक कॉंसेप्ट है इसको एडिशनल उन्होंने एड़ किये तो देखें मैं आप लोग को प्लीज एक परसनल एडवाईज करता हूं कि आप कहीं से भी एकरे मैंने कहता है कि आप यहां से अंभी एकरे कुछ चीजों को ध्यान रखना सबसे पहली चीज उस कॉलिज से बोलना मेरे को प्लेस्मेंट आज चाहिए मेरे जीब में पैसा नहीं है मेरे को पैसा पेरेंट्स ने बोल दिया आप कमाऊ और खुद भरो तो सर मेरे को इंटरंशिप या प्लेस्मेंट दिलाओ दस-पंद्रा हजार मेरे को दिलवा दो जिससे की मेरी गाड़ी चलती रहे मतलब मेरी पॉकेट मैं निकालूंगा मेरी फीस मैं खुद भरोगा पहली कंडिशन दूसरा फीस ट्रक्चर दो लाग से उपर नहीं जाना और तीसरा सबसे इंपोर्टेन कॉनसेप्ट है कि आप कॉलेड से पहले ही अ क्लियर कर ले कि मेरेको प्लेस्मेंट चाहिए और प्लेस्मेंट में अनुदा इंस में ब्लेस्मेंट करो समय को फोलो करू अरे नमबर और यह साल पूरे हो जाए उती हो था大 सिधान रखना और किसी भी बच्चे को कोई भी डाउट हो, related to MBA, MBA join करने के बाद डाउट आएगा, subject wise मैं बैटाओ, MBA में admission देने के time डाउट आएगा, आप इरको call करो, मैं आपको बहुत comfortable, with guarantee, आप guarantee मैं क्यों दे रहा हूँ, अरे भाई, अगर आप लोगो कोई subject में डाउट आता है, मेरे पास होगे आप पढ़े, तो दो साल तो आप मेरे पास ही रहोगे, और वन मंत के अंदर आपका placement होने, आप college को clear बोल दो sir, मेरे पास तो 10,000 पेह बस, यह admission fees ले बात खतम, अब आप मेरा internship लगा और पैसे लेते जो, अगर internship नहीं लगेगा, college को पैसा नहीं देन आपको, तो कही मेरा नंबर है आपके पास में, आप call करो, WhatsApp करो, मैं आपको पूरा और detail में बताऊंगा, कि इसमें कहां कहां कौन कौन से लूपोल्स हैं, वो भी अपन डिस्कस करनेंगे, ओके, best of luck.